और बूम गाइस आपके सामने देखो, जैसे मैंने ट्रिक अप्लाई किया, ट्रिक अप्लाई करते अस्सी रुपए का paytm cash आप लोग देख सकते हो एक सेकंड में दोस्तों चुटकी बजाते, ऐसे चुटकी बजाते आ चुका है। आपको सिंपली दोस्तों मैं अपना paytm वॉलेट चेक करके प्रूफ दिखाता हूँ। गाइस जैसे paytm वॉलेट के अंदर गया, अभी आप लोग मेरा बैलेंस देख सकते हो। गाइस जैसे मैंने paytm वॉलेट के ऊपर क्लिक किया, ओ बूम गाइस आप लोग देख सकते हो अस्सी रुपये मेरे इंक्रीज हो चुकी है। दोस्तों अगर आपको भी ट्रिक जानी तो वीडियो के एंड तक बने रहे, क्योंकि ये ट्रिक कईयों कईयों को पता होगी, पूरे यूट्यूब पर ये ट्रिक किसी को नहीं पता होगी। तो चलिए दोस्तों आज की कमाल की धमाल की वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? जैसे कि दोस्तों आप लोगों ने स्टार्टिंग में लाइव प्रूफ देखा, अस्सी रुपये का paytm cash मैंने दोस्तों ऐसे चुटकी बजा के लेकर आपको दिखाया। अगर दोस्तों आपको ये ट्रिक जानी तो वीडियो को पूरा देख लेना। अभी गाइस देखो, आप में से बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, वीडियो को स्किप करके देखते हैं, फिर दोस्तों बाद में कमेंट करते हैं भाई हमें पैसा नहीं मिला, हम ये नहीं मिला, हमें वो नहीं मिला। तो भाई साहब आपको ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करनी। वीडियो को स्टार्ट करना है, वीडियो को लाइक कर दो, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर दो ना, बेल आइकन को दोस्तों ऑल पर प्रेस कर देना। प्रेस करने के कमेंट बॉक्स में अच्छा सा कमेंट कर देना। गिव अवे के लिए हमारे चैनल पर दोस्तों डेली दो सौ रुपये का गिव चलता है। अभी चलिए आज की कमाल की धमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। कौन सी ट्रिक है, कैसे अप्लाई करना है, आपको पूरा बताऊंगा, लेकिन वीडियो को पूरा आखिर तक आपको देखना पड़ेगा। सबसे पहले आपको वीडियो के डायरेक्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सिंपली टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेगा, क्योंकि इसमें दोस्तों इलेवन टाइम के लिए ऑफर वगैरह आते हैं, मैं यहाँ पर आपको बताता रहता हूँ। अब देखो दोस्तों, आपको कोई Refer नहीं करना किसी को, सबसे पहली बात कोई गाइस Refer नहीं करना, कोई कुछ नहीं करना है, सिंपली वीडियो को आखिरी तक देख लेना है। बस वीडियो को आखिरी तक देख लोगे, ट्रिक हंड्रेड परसेंट आपके फोन में वर्क हो जाएगी। अभी सिंपली गाइस क्या करना है, वीडियो के पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सिंपली एक एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, सिंपली उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। गाइस उस एप्लीकेशन की मदद से आपको यहाँ पर दोस्तों आपके paytm वॉलेट में चार चांद लगने वाले हैं, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। अभी गाइस इस एप्लीकेशन का नाम है मेगा विनर। सबसे पहले इसको ओपन करना है, ठीक है। जैसे ओपन करोगे ऐसा इंटरफेस चलेगा, आपको अपना फोन नंबर डालना है, पासवर्ड डाल के ओटीपी डाल के इसमें रजिस्टर कर लेना है। तो चलिए मैंने रजिस्टर ऑलरेडी किया, मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। जैसे आप लोगों ने यहाँ पर लॉगिन किया, लॉगिन करते हैं आपको यहाँ पर बोनस मिलेगा दस रुपये का। अभी यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास एक रुपये है। भाई रुको रुको, आप सोच रहे होगे कि भाई यहाँ पर ट्रिक तो तूने अस्सी रुपये की अप्लाई की थी, तेरे को एक रुपया कैसे मिला। वीडियो को देखते रहो, मैं आपको अस्सी रुपये ही लेकर रखूंगा, कैसे लेना है सब कुछ आपको तो देखते रहना है। सबसे पहले गाइस आपको ऐसा इंटरफेस चलेगा। गाइस आप लोग इसमें पैसे कमा सकते हो अच्छे खासे। कैसे कमा सकते हो? गेम्स वगैरह खेलकर। लेकिन दोस्तों हमने गेम्स नहीं खेलनी है, हमने कोई कुछ नहीं करना, कोई Refer नहीं करना है, कोई कुछ नहीं करना है। अगर दोस्तों आप इसमें Refer करना चाहते हो तो आपको एक ऑप्शन मिलता है मेक मनी का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके दोस्तों आप लोग अपने दोस्तों को Refer करके दोस्तों पैसा कमा सकते हो। लेकिन हमें ये सब कुछ नहीं करना, हमें तो ट्रिक अप्लाई करनी है। ट्रिक अप्लाई कैसे होगी अगर आप लोग वीडियो को देखो, क्योंकि आप में से बहुत सारे बंदे ट्रिक अप्लाई करते हैं लेकिन लास्ट में फेल हो जाते हैं। क्यों होते हैं? आपकी ही गलतियों के कारण। अब देखो गाइस, सबसे पहले वीडियो को ध्यान से देखना कैसे मैं ट्रिक वर्क करूंगा। छोटी सी ट्रिक है, दो मिनट की वीडियो को पूरा देख लोगे ना तो इसमें आपका I think loss नहीं जाएगा, ठीक है ना। सबसे पहले गाइस क्या करना है आपको, यहाँ पर ये गुल्लक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। गुल्लक के ऑप्शन में जैसे आपने क्लिक किया तो गाइस आप लोग देखोगे तो यहाँ पर लिखा है मैक्स दो सौ बी और इसमें लिखा है मैक्स तीन सौ साठ, ठीक है। मतलब इसमें आप दो सौ का अगर आप लोग रिचार्ज करोगे तो आपको उतने मिलेंगे, लेकिन हमें कोई रिचार्ज नहीं करना है, हमें कोई कुछ नहीं करना है। टोटल सेविंग मेरी देख सकते हो इसमें अठारह रुपये है। अभी गाइस इसका क्या सीन है मैं आपको बताऊं, आपको सिंपली ये जो फर्स्ट वाली गुल्लक इस पर आपको ऐसे प्रेस करके रखना है, प्रेस करना है। Then उस तो उसके बाद गाइस क्या करना है, आपको एक गेम मिलेगी यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप लोगों ने क्लिक किया, अब वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देना, मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूँ। अगर समझाओगे तो यहाँ पर आप लोगों के लिए ही बढ़िया है ट्रिक, लाइव आपके सामने अप्लाई करूँगा। यहाँ पर भी देख लो कोई मैसेज वगैरह नहीं आया। अभी आपको गाइस देखो ट्रिक अप्लाई कैसे करनी है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर रेड, ब्लू, येलो ये तीन ऑप्शन आ रहे हैं ना, आपको सबसे पहले ब्लू वाले ऑप्शन पर गाइस क्लिक करना है, ऐसे प्रेस करके रखना है, ठीक है। और प्रेस करना है जैसे कि सात सेकंड लास्ट के रह गए ना, तब प्रेस करके रखना है ऐसे, ठीक है। जैसे प्रेस किया उसके बाद छोड़ देना है। छोड़ने के बाद फिर आपको गाइस यहाँ पर येलो, गाइस ट्रिक बहुत ही सिंपल है गाइस, आप यकीन नहीं मानोगे। उसके ये चौदह सेकंड की टाइमिंग शुरू की, उसके बाद येलो वाले के बटन को यहाँ पर क्लिक करके रखना है, ठीक है। बहुत सिंपल ट्रिक है, बस देखते रहिए, ठीक है। कोई गेम नहीं खेलनी, कोई कुछ नहीं करना है। अभी यहाँ पर मैंने चलिए चार सेकंड मैं क्लिक कर लेता हूँ। मैंने जैसे क्लिक करके रखा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा हो चुका है कंप्लीट। सात सेकंड यहाँ पर होने वाले हैं, ड्रॉ टाइम आ चुका है। तो यहाँ पर क्लिक करके आपको रखना है। क्लिक करते ही गाइस आपका इसमें गाइस हो जाएगा कंप्लीट, टास्क कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों ये जो रेड वाला लास्ट ऑप्शन, अब आपको यहाँ पर वेट करना है, दोबारा से इसको टाइमिंग चलने देना है, टाइमिंग खत्म होने का दोबारा से वेट करना है। आपको उसको इंस्टेंटली नहीं करना है, यहाँ पर इंस्टेंटली के बाद दोबारा गाइस आपको यहाँ पर करना है। तो चलिए वेट करते हैं। तो गाइस अब देखो यहाँ पर ग्यारह सेकंड आ चुके हैं, दूसरा राउंड स्टार्ट हो चुका है। अब आपको इस पर क्लिक करके रहना है, यहाँ पर प्ले सेवन टाइम इस पर क्लिक करके रखना है। जैसे गाइस देख सकते हो मैंने यहाँ पर क्लिक किया हुआ है, अभी गाइस छोड़ना नहीं है, ठीक है। अभी गाइस स्टॉप टाइम आ चुका है, यहाँ पर आपको इंतजार करना है। जैसे गाइस छोड़ोगे ना, यहाँ पर देखो अब पूरा पाँच सेकंड, चार सेकंड, तीन सेकंड हो चुके हैं, दो सेकंड हो चुके हैं, मैंने क्लिक करके रखा हुआ है। और बूम गाइस जैसे छोड़ा यहाँ पर नोटिफिकेशन आ चुका है गाइस, बूम आपके सामने देख लो अस्सी रुपये का paytm cash मेरे paytm वॉलेट में पहुंचा दी गई है। तो चलिए मैं फटाफट से चेक करता हूँ कि मतलब झूठ तो नहीं बोल रहे। अभी देख सकते हो मेरा बैलेंस गाइस, सिंपली मैं paytm वॉलेट पर क्लिक, ओ बूम गाइस आपके सामने देख लो बारह सौ नाइन्टी सिक्स रुपये हो चुके हैं, अस्सी रुपये जो इंक्रीज हो चुके हैं। दोस्तों ये ट्रिक किन किन फॉर्म में वर्क कर रही है मेरे को कमेंट करके बताना। एंड होप करते वीडियो बढ़िया लगे तो लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।